नमस्कार आज हम ठिट्टी और ठिट्टी दल के प्रकोप के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे जैसा कि ठिट्टी दल का प्रकोप भारत वर्ष में बढ़ता ही जा रहा है ये फस्टों को बहुत जादा नुक्सान पहुंचा रहा है किसान भी इससे भैवीद है, किसानों में पुछ आसनका है तो चली जानते हैं कि वास्तों में ये टिड़ी दल है क्या कैसे नुक्सान पहुंचाता है, इससे हम बचाओ कैसे कर सकते हैं टिड़ी एक कीट है, कीड़ा है कि जिसे हम आम बोलचावे में ग्रासॉपर के रहे हैं ईक तरह के होते हैं एकका एंटिना पड़ा होता है एकका चोटा तो यह छोटे एंटिने वाला ग्रासॉपर और सामान्य वर्सता में टिड़ी एकर रहके ही घास वर्गी फसलों को जैसे गयों, धान, चभप खाता है तो सामान्य वर्सता में यह एकर रहता है खेतों में अकेला रहकर के ये खासों को खाता रहता है लेकिन जब परिस्तितियां इसके अन्पूल होती है जैसे कि अचानक सूखा विष्ट के बाद बारिस हो जाए अचानक सूखा पढ़ने के बाद जब बहुत ज़्यादा बारिस होती है तो और बहुत सारा उसमें पेड़ पौधे उगाते हैं उस इलाके में अचानक सुफ़गरस इलाके में बहुत सारा बारिस हुई और उसमें बहुत सारा पेड़ पौधे उगाए तो ये इसके लिए बिल्कुल अनखूल क्लाइमेट होता है अन्पूल ताप्वान और अन्पूल आदरता होने पर ये जो एकल टिड़ी होती है ये सामोही टिड़ी में बदल जाती है कहने करती है आप इस तरह से समझ लीजिए कि सेना है सेना अलग-अलग अपने बैरक में बैठी हुई है अचानक कुछ ऐसा अन्पूल कंडिशन आजाए कि सेना अलग-अलग से हजारों की संख्या में खूज करने नहीं है तो यही टिड़ी के साथ होता है जब अन्पूल तापवान और आदरता हो जाती है तो एकल टिड़ी के प्रेन में इसके दिमाग में एक हार्मोन सिक्रिट होता है जिससे एकल टिड़ी सामोही टिड़ीयों में परिवर्धित हो जाती है एप देखते हैं इसका जीवन चक्र। इसकी मादा जो होती है ये रेतीली भूमी में 25 से 10 सेंटीमिटर तक अंडे देती है। जिसमें से 7 से 14 दिनों के अंधराल में इसका बच्चा निकल जाता है। एसके बच्चे को हम निम्फ कहते है जो की हरे रंगा होता है। और धीरे धीरे ये 50-100 तक अंडे देती है, तो ये भरे रंका जो निम्फ होता है, रेतिली भूमे से निकल निकल कर, धीरे धीरे हज्जारों की संख्या में जो इसका निम्फ होता है, वो भूमने लगते हैं और खास को खाने लगते हैं, निम्फ जनरली 30-40 दिन तक जिन्द तो इसका निम्फ हरे रंका होता है जब कि वयास खाल के भूरे रंका होता है और इसमें पीले रंकी धारिया होती है इसके अंडे 5-10 cm गहराई में दिये जाते हैं यह आप देख सकते हैं कि यह पीले रंग के अंडे हैं और यह जमीन से 5-10 cm गहराई में दिये जाते हैं इसकी मादा अपना ओवी पोजिटर रेतिली जमीन में गुसा देती है और ये देखे अंडे सफेध रंग के ज्धाग से अंडे इसके कवर रहते हैं तो इसके अंडे को कवर करने के लिए सफेध रंग का ज्धाग रूपी सलशना होती है जिससे इसके अंडे बचे रहते हैं और भारत वर्ष में ये टिड़ी के अंडे देने का समय गर्मी रित हुए है और मुकिता प्रेतीली जगहों में अंडे दिये जाते हैं मुकिता पस्मी राजस्तान जैसल मेर जोदपुर के आसपास ही टिड़ी दल अंडे देता है तो अंडे से फिर निम्फ निकला, निम्फ टिड़ी का बच्चा होता है और ये 10 से 20 दिनों के बाद अंडे से निकलता है और बुजन की तलास भी एक जुना सुरू कर देता है और सामोही गरूप से निम्फ बीख दल को नुकसान पहुचाता है आप देखते हैं पिट्टी दल के प्रपोप में जलवायू की भूमिका, जलवायू की भब बड़ी भूमिका है, जैसे मैं आपको पहले बताया कि अगर जलवायू फेवरेबल हुई, जलवायू अन्पूल हुई तो पिट्टी दल अचानक आखों की संख्या में निकल ये दिखिए आप चकरवा की दूपान आया, जिससे लगबग 400 गुना महाँ पे वर्सा हुई, अचानक ही उसमें क्लाइमेट चेंज हुआ, 400 गुना तक वर्सा हुई, जिससे इसके लिए अन्पूल तापमान पैदा हो गया और जिससे टिट्टी ओं संख्या अचानक आता है और इसमें 400 गुना तक वर्स हो गई, इससे टिट्टी ओं की संख्या बहुत जादा बढ़ गई, अब देखते हैं टिट्टी दल की मूल उत्पत्ती, पहले चित्र में 2018 का है, जिसमें एक चक्रवातिय तूपान धीरे धीरे पस्नी अपरीका के रहिस्तान में आता ह है और 2019 में ये बहुत जादी, 400 गुना तक वहां पारिस हो जाती है, जिसके फलसरूप 2020 में वहां पेड़ पौदे बहुत जादा पुगाते हैं, वानस्पति ग्रोथ बहुत जादा हो जाती है, और टिट्टी दल के इसमें बहुत जादा अंडे दे दे जाते हैं, और इसका वातावण पूल रूपिय अनपूल हो जाता है, और एक चीज और भी है कि पसी में अफरिका के ये देश हैं, जो सोमालिया, एथोपिया, इसमें राजनेतिक अस्थिर्ता भी चली है, जिसकी वज़ए से ये लोग टिट्टी दल के अंडे अंडों को नस्ट नहीं कर पाए, इथोपिया, सोमालिया, साउथ सूडान इन सब जगह कुछ राजनेतिक इस्थिर्ता थी, इसकी वज़ए से ये कर नहीं पाए और इसका प्रकूप अत्यधिक हो गया, तो में कारण क्या है, चार सो गुना जादा पारिस होना, उसके पल सुरूप पेड़ बादों क परवायें चली, उससे टिड़ी दल दीरे-दीरे माइडरेट करते हुए, पाकिस्तान-ृरान और ऑर पाकिस्तान होते होते हुए पसिमी भारत में प्रविष्ट कर गए, तो ये टिड़ी दल सीदे पाकिस्तान और इरान से नहीं आई है, इसकी उत्वत्ति पसिमी अफरीक से हुई है पस्सिमी अफ्रिका इरान होते वे ये पाकिस्तान और भारत के पस्सिमी इलाके में राजस्तान पंजाब तक ये 2020 में इसका प्रकोप शुरूख हुआ अब ये देखा गया है कि भारतिय प्रायदूत में 30 सान बाद टिंडी दल की बीवीस का देखी गई है इतना भेंगर जो टिंडी आया है ये लगबग 30 सान बाद आया है ये देखिए आप लाकों की संख्या में ये उड़ते हैं और पेड़ को अदर बंदस्ट तो भारत अब अबर से में लगबग 50,000 हेक्टियर फसल तबाह हो चुकी है और 8 से 10 समूव है टिंडी के जो कि एक बर किलोमेटर के बरावर एक समूव होता है तो ऐसे 8 से 10 समूव है जो कि राजस्थान पंजाब आदी लाकों में अत्यधिक सकते हैं धीरे धिरे या मद्यप्रदेश के अलाके में भी आ रहा है और धीरे धीरे अगर इसके में सावधानी नहीं बढ़ती गई तो यह और आगे वाले लाकों में भी आ सकता है अब भारत में टिटी दल का प्रकोप जैसे मैंने पहले बदाया था इस मांचित्र के रिजाब से यह राजस्थान होते हुए मद्यप्रदेश पंजाब जा रहा है मद्यप्रदेश के पस्सिमी लाके में जा रहा है और अगर हवाओं का रुख अनकूर रहा हवाएं अगर उत्तर की ओर या उत्तर पसी उत्तर कुरब की ओर बही तो यह दिली और पस्सिमी उत्र परदेश के इलागों में इसकी संभावना है गवडानी की बात नहीं है अगर हवाओं का रुख रहा तब ही यह उपर की ओढ़ाएगा नहीं तो यह नहीं आएगा हाना कि इस इलाके में पस्चिमी राजस्थान, मद्यपर्देश, पस्चिमी मद्यपरदेश के इलाके में इसका प्रगोब काफी जाता है इस्टे नुकसान कितना होता है? FAO के अंसार 4 गरों टिड़ी दल 35,000 लों के बराबर भोजन खा सकता है 35,000 लोगों के ब्रावर 4 करोन तिर्दियों के दल बुजन खा सकता है जब कि एक टिड़ी दल में 4-8 करोन कीट होते हैं तो अगर एक टिड़ी दल आ गया तो 35,000 लोगों के ब्रावर बुजन ये खा करी जाएगा और इसकी अफथार लगवर 20 km पर्ति कहणिटा के अंशार ये काफी तेज उड़ता है 20 km पर्ति कहणिटे के रावर से उड़ सकता है अब आएए इसका प्रवंध कैसे करें प्रवंदन कैसे करें टिड़ी दलों की रोक थाम कैसे करें देखे, रुख्थाम के लिए हमें सबसे पहले जहां टिट्टियों ने अंडे दिये हैं, हमें उनके अंडों और बच्चों को नस्ट करते हैं, सबसे पहली रुख्थाम, तो अंडे बच्चे जनली इसके पस्सिमी राजस्थान या राजस्थान के लाखे में रेतिली भूम की नीचे ये एंडे देते हैं तो अंडोन को कुछ एक रसायन के भी नस्ट करते हैं और इसके नस्ट करने के लिए कई तरह के रसायन भी रrecommended है मैलाथिवन 96% अल्टर रू वाल्यूम एक लीटर परकी लीटर की दर से छड़काओ किया जाए मैलाथिवन 5% परकी दर का 20-25 किलोगराम परकी ह्रेक्टियर से छड़काओ किया जाए तो इस तरह से हम अंडों को टिटी की अंडों को नस्ट कर सकते हैं अगर अंडे एक बार नश्ट हो गए तो उसमें से टिड़ी की बच्चों की निकलने की समभावना कम होगी और हमें टिड़ी दल के प्रकॉप से मुक्ती मिलेगी तो सबसे पहले टिड़ी दल के अंडों को नश्ट किया जाए यह जनरी है सरकार करती है कि सिविभाग यह काम करता है कि лексीद गूम जों के सर्वे करके देखा जाते हैं कहाँ-काँ-काँ टिड़ी नश्ट किया जाता है ये काम चानली राजस्थान और पस्षिनी मध्यप्रदेश के इलाके में जहां जहां अंडे देने की संभावना है जनली ये रेती भी भूम में अंडे देते हैं तो इन जबहों में खोच-खोच के अंडेों को नश्क दिया जाता है लेकिन अगर ठिड़ी दल आपके इलागे में आही जाये तब क्या अंडेों का काम तो चलो ठीक है सरकार कर देगी लेकिन ठिड़ी दल आपके इलागे में अगर आजए तो क्या देखिए सबसे पहले हमें सचियत रहने की जुरुत है पिरसी वभाग को सचेत रहने के चुरूत रहे, टाइम टाइम है, पता होना चाहिए कि टिड्डी दल पहुचा कहा पे है, अगर आपके अलाके में उसके आने की संभावना है तो गाउवाले सब लोग कठा हो जाएगे, एक साथ सामोही की रूप से कारे करें, एक साथ थाली बजा करें, ड्रम बजा करें, ठूल बजा करें, तेज आवाज में सोर करना चाहिए, अगर टिड्डी दल आ रहा है, तो हमें ठाली बजा करें, ड्रम बजा करें, सोर करें, ताकि उसकी आवाज से हो थड़ा आपके खेतों में ना रहे, या हम आपके बजा सकते हैं, खेतो बेट रहा है तो पराड़ी जला करके इसको दूर भगाए नुद्र अगर आक के खेत में बैठ़ जाता है 30 अरग भाग भज केंट Matthew में बैठेगा अगर बैठ जाता है तो साम या रात्र के पहर में की नासक रसायनों का छिड़काओ करें तो प्रमुख अगर इसके वाजूद भी यह बैठ जाता है तो नासक रसायनों का छिड़काओ करें इसमें ग्लोर पारिफॉस 20 EC का 205 mm प्रति-लीटर ग्लोर पारिफॉस 50 EC का 1 mm प्रति-लीटर, डेल्टा मेथ्रिन 2.8 EC का 1 mm प्रति-लीटर, फिप्रोनिल 5 SC का 0.25 mm प्रति-लीटर, लैम्डा साय हलोथृन 5 EC का 1 mm प्रति-लीटर, मेलाथिवन 50 EC का 3.5 mm प्रति-लीटर और या मेलाफ्रॉन 25WP का 740 ग्राम पर ती लिटर इन में से कोई भी आपको कीटनासक में जाता है अगर तिड़ी दल आपके खेतों में बैठ जाता है तो रात्री के समय अच्छे से कीटनासकों का छिड़का करें बनियां से कीटना से उनका, दो-चार बार कीटना से उनका छिड़का करें, जिससे जो कीटना सक आपके खेतों में बैठ गया है, उनको उनका खात्मा किया जा सके, तो मैं दुबारा दोरा चाहता हूँ, अगर टिब्डी दल आपके खेत में आ भी जाये तो क्या करें, में कम टिब्डी दल बैठेगा, और अगर बैठ भी जाता है, तो इन निमनलिकित कीटनासों का अच्छे से इसमें छिड़काओ करें, इसमें घड़ानी की जुर्द नहीं है, फिर ऐसा करने से आपके खेतों का बचाओ होगा, और टिब्डी दल आपके खेतों से दूर भा 1-800-18-000011, यह हमारे उत्राखन सरकार के किरसी भा का नंबर है, या अपने जिले के किरसी अधिकारे को तुरंत सूचना दे, बिलकुल भी न घबडाएं, टिपी दल का नियंद्रन किया जा सकता है, धन्यवाद झाल